हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। हमारे Rpsc 1st grade gk में Education management अर्थात शैक्षिक प्रबंधन का कोर्स कंप्लीट हो चुका है। अब हम प्रत्येक पार्ट के क्वेश्चन अपलोड करेंगे और आप उन्हें ध्यान से पढ़िएगा और याद रखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रत्येक पार्ट के 25 से 30 क्वेश्चन अपलोड होंगे। प्रत्येक पार्ट के पहला पार्ट अपना है शैक्षिक प्रबंधन, तो आप इसे ध्यान से पढ़िएगा। पहला क्वेश्चन है, सर हेनरी फेयोल के अनुसार प्रबंधन क्या है? सर हेनरी फेयोल ने प्रबंधन को क्या बताया है? पहला ऑप्शन है P O S D C O R B post corb, दूसरा ऑप्शन है P O C C C, तीसरा ऑप्शन है पी ओ एस डी और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो अपन ने पढ़ा था सर हेनरी फेयोल ने प्रबंधन को बताया था पी ओ सी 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 प्रक्रिया, जिसमें पी का अर्थ है प्लानिंग, ओ का अर्थ है ऑर्गेनाइजेशन, सी का अर्थ है कमांड अर्थात निर्देश देना, फिर वापस सी का अर्थ है कंट्रोल अर्थात नियंत्रण, और वापस सी का मतलब है कोऑर्डिनेट अर्थात समन्वय। तो हेनरी फेयोल के अनुसार प्रबंधन क्या है? पी ओ सी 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 की प्रक्रिया। इसमें बी ऑप्शन राइट है, याद रखिएगा हेनरी फेयोल के अनुसार प्रबंधन है पी ओ सी सी सी। फिर आता है दूसरा ऑप्शन अपने, दूसरा क्वेश्चन अपने जिला स्तर पर शैक्षिक प्रशासन का दायित्व किसका होता है? डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन का दायित्व किसका होता है? जिलाधीश का, जिला शैक्षिक प्रकोष्ठ अधिकारी का, जिला शिक्षा अधिकारी का या जिला परिषद का। तो आप याद रखिएगा कि जिला स्तर पर शैक्षिक प्रशासन का दायित्व होता है जिला शिक्षा अधिकारी का होता है। फिर आता है अपने अगला क्वेश्चन, लूथर गुलिक के अनुसार आधुनिक संप्रदाय के अकॉर्डिंग शैक्षिक प्रबंधन के कितने तत्व शामिल हैं? तो आप याद रखिएगा हेनरी फेयोल ने तो प्रबंधन की प्रक्रिया को क्या नाम दिया? पी ओ सी सी सी, जबकि लूथर गुलिक ने Education management की प्रक्रिया को क्या नाम दिया, प्रबंधन को क्या कहा है? पोस्ट कोर्ब, जिसमें पी का मतलब होता है प्लान, प्लानिंग, ओ का मतलब होता है ऑर्गेनाइजेशन, एस का मतलब होता है स्टाफिंग, डी का मतलब होता है डायरेक्शन अर्थात निर्देशन, फिर वापस आता है इसमें सी, इसमें सी का मतलब है कोऑर्डिनेट, सी ओ का मतलब है कोऑर्डिनेट, फिर आर आता है, आर का मतलब होता है रिपोर्टिंग अर्थात आलेखन, और फिर फिर आता है बी, बी से हो गया बजटिंग अर्थात निर्माण। तो लूथर गुलिक के अनुसार शैक्षिक प्रबंधन के सात तत्व हैं और ये सात तत्व कौन कौन से हैं? POSDCORB, planning, organisation, staffing, direction अर्थात निर्देशन, कोऑर्डिनेट अर्थात समन्वय, फिर आएगी रिपोर्टिंग और बजटिंग। तो लूथर गुलिक के अनुसार शैक्षिक प्रबंधन के सात तत्व शामिल हैं। फिर आता है चौथा क्वेश्चन कि शिक्षा को समवर्ती सूची में कब शामिल किया गया था? शिक्षा को समवर्ती सूची में कब शामिल किया गया? 1986 में, 1975 में, 1976 में और 1990 में। तो आप याद रखिएगा शिक्षा को समवर्ती सूची में 1976 में शामिल किया गया था। और भारतीय संविधान के लागू होते समय शिक्षा कौन सी सूची में थी? पहले राज्य सूची में थी और उन्नीस सौ छिहत्तर में इसे शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया था। फिर आता है अगला ऑप्शन अपने क्वेश्चन कि एक अच्छा प्रबंधक कौन होता है? परिस्थितिजन्य, जन्मजात, वैज्ञानिक दृष्टिकोण परक और उपरोक्त सभी। तो एक अच्छा प्रबंधक होता है जिसमें ये सभी विशेषताएं पाई जाती हैं, परिस्थितिजन्य, जन्मजात, वैज्ञानिक दृष्टिकोण परक और उपरोक्त सभी। तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा? उपरोक्त सभी। फिर अगला आता है अपने स्टाफिंग संतोषजनक और संतुष्ट कार्य शक्ति को प्राप्त करने तथा उसे बनाए रखने का कार्य करती हैं। यह किसका कथन है? जॉर्ज टेरी का, लूथर गुलिक का, जॉन डीवी का या फिर हेनरी फेयोल का। तो स्टाफिंग जो है संतोषजनक और संतुष्ट कार्य शक्ति को प्राप्त करने और उसे बनाए रखने का कार्य करती हैं। यह किसने कहा है? यह जॉर्ज टेरी ने कहा है। तो आप याद रखिए, अपन ने पढ़ा है, तो आप नहीं पढ़ा हो आपने तो प्लेलिस्ट में जाके पढ़ सकते हैं। तो इसमें कौन सा आंसर राइट होगा? जॉर्ज टेरी ने कहा है स्टाफिंग संतोषजनक और संतुष्ट कार्य शक्ति को प्राप्त करने और उसे बनाए रखने का कार्य करती हैं। फिर अगली परिभाषा है, शैक्षिक प्रबंधन वह कार्य है जो किसी प्रबंधक को करना पड़ता है। यह किसका कथन है? लूथर गुलिक का, हेनरी फेयोल का, एलन का या फिर जॉर्ज टेरी का। तो एलन ने कहा है कि शैक्षिक प्रबंधन वह कार्य है जो किसी प्रबंधक को करना पड़ता है। तो ये किसकी परिभाषा है? एलन की। ये अपन ने पढ़ा है शॉर्ट ट्रिक के साथ, तो आप पढ़ सकते हैं वापस। फिर अपना अगला क्वेश्चन आता है, शैक्षिक प्रबंधन की विशेषता क्या नहीं है? शैक्षिक प्रबंधन की विशेषता नहीं है मूर्त प्रक्रिया, कला और विज्ञान, विशुद्ध मानवीय क्रिया और सामाजिकता। तो इसमें कला और विज्ञान शैक्षिक प्रबंधन है, विशुद्ध मानवीय क्रिया इसमें होती है, सामाजिकता का भाव इसमें पाया जाता है। और अंतिम क्या बचा अपने? मूर्त प्रक्रिया। मूर्त का अर्थ होता है जिसका आकार या कोई स्वरूप हो, तो इसमें शैक्षिक प्रबंधन का आकार या स्वरूप शामिल नहीं है, तो इसमें विशेषता क्या नहीं होगी इसकी शैक्षिक प्रबंधन की? मूर्त प्रक्रिया, क्योंकि इसमें कला और विज्ञान शैक्षिक प्रबंधन है और इसमें सामाजिकता का भाव भी पाया जाता है और ये इस, इसमें विशुद्ध मानवीय क्रिया भी होती है, लेकिन इसका आकार और स्वरूप निश्चित नहीं होता है, इसलिए इसकी विशेषता क्या नहीं होगी? मूर्त प्रक्रिया। फिर अगला क्वेश्चन आता है, शैक्षिक प्रबंधन का अर्थ है पूर्व निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति, एक संस्था द्वारा सामूहिक प्रयास, शिक्षा प्रक्रिया की व्यवस्था करना और उपरोक्त सभी। तो इसमें शैक्षिक प्रबंधन में पूर्व निर्धारित लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रयास किया जाता है और शैक्षिक प्रबंधन जो होता है ये एक संस्था द्वारा किया गया सामूहिक प्रयास है और इसमें शिक्षा प्रक्रिया की व्यवस्था भी की जाती है। तो इसमें कौन सी विशेषता शामिल होगी? अर्थ क्या निकलेगा? उपरोक्त सभी। फिर अपना आता है अगला क्वेश्चन, प्रबंधन का हृदय क्या है? प्रबंधन का हृदय क्या है? निर्देशन, बजट, संगठन या फिर अभिप्रेरणा। तो इसमें क्या है? प्रबंधन का हृदय। प्रबंधन के लिए किसकी आवश्यकता होगी? अपने अभिप्रेरणा की आवश्यकता होगी।
किसी कार्य को करने के लिए हमने अभिप्रेरित होने की ज़रूरत होती है, तो प्रबंधन के लिए भी किसकी आवश्यकता होगी? सबसे पहले अभिप्रेरणा की आवश्यकता होगी। तो प्रबंधन का हृदय कौन कहलाएगा? अभिप्रेरणा। तो याद रखिएगा अभिप्रेरणा जो है वो प्रबंधन का हृदय है। फिर आता है अपने अगला क्वेश्चन, विद्यालय का हृदय कौन है? अगला क्वेश्चन है अपने विद्यालय का हृदय कौन है? विद्यालय का हृदय है संस्था प्रधान है, या फिर पुस्तकालय है, या फिर छात्र हैं, या फिर शिक्षक हैं। तो विद्यालय में किसकी आवश्यकता होती है? पुस्तकालय की। तो पुस्तकालय जो है वो विद्यालय का हृदय कहलाता है। पुस्तकालय विद्यालय का हृदय कहलाता है। आप याद रखिए दोनों क्वेश्चन कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले हैं। प्रबंधन का हृदय कौन होता है? अभिप्रेरणा। अगर हम अभिप्रेरित होंगे तो ही हम मैनेजमेंट सही ढंग से कर पाएंगे, अपने काम के प्रति सजग हैं तो भी हम प्रबंधन सही ढंग से कर पाएंगे। तो प्रबंधन का हृदय तो होता है अभिप्रेरणा, जबकि विद्यालय का हृदय कौन होता है? पुस्तकालय। अब आता है विद्यालय में खेल का मैदान है लेकिन उसमें बालक खेलते दिखाई नहीं देते हैं, उसमें किसका अभाव है? विद्यालय में एक खेल का मैदान है लेकिन बच्चे उसमें खेलते हुए दिखाई नहीं देते हैं, इसका क्या कारण है? संगठन, अभिप्रेरणा, समन्वय या निर्देशन। तो इसमें आंसर क्या होगा? समन्वय होगा, क्योंकि विद्यार्थियों में समन्वय नहीं है खेल के प्रति, तो उनमें खेल का अभाव है, समन्वय का उनमें अभाव है। तो आप याद रखिएगा विद्यालय में खेल के मैदान में बालक खेलते हुए नहीं दिखाई देते हैं, उसमें किसका अभाव है? तो उनमें समन्वय का अभाव है। अगला आता है शैक्षिक प्रबंधन का मूल तत्व कौन सा नहीं है? शैक्षिक प्रबंधन का मूल तत्व कौन सा नहीं है? पहला आता है निर्णय लेना, दूसरा है संचार, तीसरा है मानवीय संबंध और चौथा है भौतिकवाद। तो इसमें अपने पढ़ा था शैक्षिक प्रबंधन के मूल तत्व कौन कौन से थे? निर्णय लेना था, संचार था, मानवीय संबंध था और एक और कौन सा था? समस्या समाधान। और इसमें चौथा ऑप्शन कौन सा आ रहा है? भौतिकवाद, जो कि शैक्षिक प्रबंधन का मूल तत्व नहीं है। तो इसमें कौन सा आंसर राइट होगा? मूल तत्व कौन सा नहीं है? भौतिकवाद। फिर अगला क्वेश्चन आता है अपने, किसी संगठन का मस्तिष्क माना जाता है। किसी संगठन का मस्तिष्क माना जाता है अभिप्रेरणा, नियंत्रण, प्रबंधन या समन्वय। तो आप याद रखिए पहले अपन ने पढ़ा था कि पहले अपन ने पढ़ा था कि प्रबंधन का हृदय कौन होता है, तो अभिप्रेरणा। और इसमें क्या पूछ रहा है? किसी संगठन का मस्तिष्क माना जाता है। किसी संगठन का मस्तिष्क माना जाता है। संगठन में किसकी आवश्यकता होती है? मैनेजमेंट की। तो संगठन का मस्तिष्क किसे माना जाएगा? मैनेजमेंट को। तो प्रबंधन किसी संगठन का मस्तिष्क माना जाता है और प्रबंधन का हृदय कौन होता है? अभिप्रेरणा। फिर अगला क्वेश्चन अपने आता है, शैक्षिक प्रबंधन का उद्देश्य नहीं है। शैक्षिक प्रबंधन का उद्देश्य कौन सा नहीं है? संसाधनों का अधिकतम उपयोग, मूल्यांकन करना, छात्रों के व्यक्तिगत विकास पर ध्यान और संसाधनों में असमन्वय। तो आपको पता चल गया कि शैक्षिक प्रबंधन का उद्देश्य क्या नहीं है? संसाधनों में असमन्वय। संसाधनों में समन्वय होना चाहिए। तो इसमें शैक्षिक प्रबंधन का उद्देश्य में कौन सा नहीं आएगा? संसाधनों में असमन्वय। फिर अगला क्वेश्चन आता है अपने, निर्देशन की प्रक्रिया का भाग कौन सा नहीं है? पहले तो आप ये देखिए, निर्देशन का अर्थ क्या होता है? किसी को आदेश देना या किसी से कोई कार्य करने के लिए कहना। तो निर्देशन की प्रक्रिया का भाग कौन सा नहीं है? आदेश देना है, प्रशिक्षण है, मूल्यांकन के लिए करना, मूल्यांकन करना है, लेकिन अनुशासन निर्देशन की प्रक्रिया का भाग नहीं है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा? अनुशासन। फिर अगली परिभाषा आती है अपने, शैक्षिक प्रबंधन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसका संबंध ऐसी व्यवस्था करने से है जिसमें संपूर्ण शैक्षिक कार्यक्रम सफलतापूर्वक व्यावहारिक रूप से संपन्न हो सके। ये किसका कथन है? जेबी सियर्स का, पिफनर का, एम बी बुच का या कुंटज का? तो ये किसका कथन है? शैक्षिक प्रबंधन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसका संबंध ऐसी व्यवस्था करने से है जिसमें संपूर्ण शैक्षिक कार्यक्रम सफलतापूर्वक व्यावहारिक रूप से संपन्न हो सके। तो ये जेबी सियर्स का कथन है। फिर अगला क्वेश्चन आता है अपने, शैक्षिक प्रशासन के प्रमुख शक्ति स्रोत का उदाहरण निम्न में से कौन सा नहीं है? मैनेजमेंट में प्रमुख शक्ति स्रोत का उदाहरण कौन सा नहीं है? प्रशासन से अपन समझ गए, प्रशासन में कौन कौन शामिल होते हैं? विशेषज्ञ तथा नौकरशाह शामिल होते हैं, नौकरशाही राजनीतिज्ञ शामिल होते हैं, केंद्रीकरण और अभिकेंद्रीकरण शामिल होते हैं, जबकि मानवीय मूल्य शैक्षिक प्रशासन के शक्ति स्रोत का उदाहरण नहीं है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? मानवीय मूल्य शैक्षिक प्रशासन के प्रमुख शक्ति स्रोत का उदाहरण नहीं है। फिर अगला आता है अपने, अनुशासन शिक्षा के लिए अनौपचारिक अभिकरण का उदाहरण क्या है? बालक सबसे पहले शिक्षा कहाँ पर प्राप्त करता है? परिवार में। तो सबसे पहले वो अनुशासन की शिक्षा भी कहाँ पर प्राप्त करेगा? परिवार में। तो अनुशासन शिक्षा के लिए अनौपचारिक अभिकरण का उदाहरण कौन सा है? परिवार। फिर अगला क्वेश्चन आता है अपने, शैक्षिक प्रशासन का एक प्रमुख कारण व्यक्तिगत है, तो दूसरा प्रमुख कारक कौन सा होगा? तो दूसरा प्रमुख कारक होगा इसमें वातावरणीय, क्योंकि वातावरण का भी शैक्षिक प्रशासन पर प्रभाव पड़ता है। तो शैक्षिक प्रशासन का एक प्रमुख कारण व्यक्तिगत होता है, तो दूसरा प्रमुख कारण कौन सा होगा? वातावरणीय। फिर आता है अपने, भारतीय संविधान के लागू होने के समय शिक्षा कौन सी सूची में थी? केंद्र सूची में, राज्य सूची में, समवर्ती सूची में या किसी में भी नहीं। तो आपको बताया था मैंने, राज्य सूची में भारतीय संविधान के लागू होने के समय शिक्षा राज्य सूची में थी और उन्नीस सौ छिहत्तर में इसे किसे किसमें शामिल कर दिया गया? समवर्ती सूची में। अब आता है, विद्यालय प्रबंधन को ना तो ज़्यादा कठोर होना चाहिए और ना ज़्यादा लचीला होना चाहिए। इसे प्रदर्शित करने वाला सिद्धांत कौन सा है? लोच का सिद्धांत। याद रखिएगा, विद्यालय प्रबंधन को ना तो ज़्यादा कठोर होना चाहिए ना ही ज़्यादा लचीला, और इसे प्रदर्शित करने वाला सिद्धांत कौन सा है? लोच का सिद्धांत। तो ये आपके हो गया पहले यूनिट शैक्षिक प्रबंधन के क्वेश्चन। तो आप इन्हें याद रखिए, बार बार सोल्व कीजिए, आपको याद हो जाएंगे। तो मिलते हैं अगले topic के क्वेश्चंस के साथ, जो दूसरा topic है अपने राजस्थान में शैक्षिक परिदृश्य। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।